जय माता दी दोस्तों, मैं Reetu Shukla आपको अपनी रसोई में स्वागत करती हूँ। अगर आप भी बिल्कुल एक चम्मच तेल से कुछ तीखा, चटपटा और हेल्दी खाना चाहते हैं तो इस नाश्ते को आप एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। तो चलिए देर ना करते हुए इस नाश्ते की रेसिपी आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। एक बड़े साइज़ का आलू मैंने बॉयल किया है तो उसे हमें बॉयल करने के बाद गरम गरम यूज़ नहीं करना, थोड़ी देर के लिए ठंडा हो जाएगा, उसके बाद ही हम इसका इस्तेमाल करेंगे। तो ये जो अदरक कसने वाला कद्दूकस होता है, उसे हमने ले लिया है। इससे हम आलू को अच्छी तरीके से कद्दूकस करेंगे। इस तरीके से कद्दूकस करने से हमारे आलू बहुत ही अच्छी तरीके से मिल जाएँगे और इसमें कुछ गुठलियाँ नहीं रहेंगी। अगर आपके पास पाव भाजी मैसर हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से देखिए हमने पूरे आलूओं को कद्दूकस कर लिया है। अब हम इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। तो पहले हमने अजवाइन डाली है। अजवाइन डालने से इस नाश्ते का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और कम तेल में बनने की वजह से बहुत ज़्यादा हेल्दी भी है। इसमें नमक हम स्वाद के अनुसार डाल रहे हैं। तो नमक हमें बाद में भी इस्तेमाल करना है, इसलिए थोड़ा सा कम ही डालेंगे हम। ये चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ मैं, इससे थोड़ा सा तीखा सा फ्लेवर आएगा इसमें। ये थोड़ी सी अदरक है, बारीक कटी हुई मैं डाल रही हूँ इसमें, ज़रूर से डालिएगा, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। थोड़ी सी धनिया की पत्ती है जिसे मैंने काट लिया है बारीक, उसे मैं डालूँगी। ये आधी हरी मिर्च है, गोटी नहीं डाली हूँ मैं क्योंकि बच्चे खाने वाले थे इसलिए मैंने कम डाला है। आप अपने हिसाब से तीखा कम या ज़्यादा कर लीजिएगा। अब हाथों की सहायता से हम इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे। तो हल्के हाथों से ही हमें मिलाना है, क्योंकि हमने कद्दूकस किया आलू को तो आलू बहुत हल्के हो गए हैं, तो हल्के हाथों से मिलाएँगे तो बहुत अच्छी तरीके से मिल जाएँगे। तो इस तरीके से देखिए हमने उसका डो लगा लिया है। तो ये मेरे पास आटा बचा हुआ था रात का, तो इसी आटे से हम हेल्दी नाश्ता बनाने वाले हैं। तो देखिए इस तरीके से आटा रोटी का आटा है, बिल्कुल नॉर्मल जो घर में रोटी बनती है। तो इसे एक बार हम अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। अब ये सूखा आटा हमने लिया है, इसमें लगा के हम इसकी छोटी छोटी लोइयाँ बनाएंगे। तो हमें लोई बिल्कुल छोटी रखनी है, नींबू के साइज की। तो इस तरीके से देखिए हमने छोटी छोटी लोइयाँ काट ली है। अब जितनी बड़ी बड़ी हमने लोइयाँ काटी हैं उसी हिसाब से हम सूखा आटा हाथ पे लगा के आलू का जो मिक्सचर था उसे हाथों पे लगाएंगे। थोड़ी सी तेल, थोड़ा सा तेल भी मैंने हाथों पे लगा लिया ताकि ये चपके नहीं। तो देखिए इस तरीके से जितने बड़े हमने लोई रखी आटे की, उतनी बड़ी हम आलू की लोई लेंगे और इस तरीके से इसे कटोरी की तरह बनाएंगे। अब इसके बीच में हम आलूओं को डालते जाएंगे और इस तरीके से दबाते हुए इसके सारे कॉर्नर को, मुंह को मिला के हमें अच्छी तरीके से दबा देना है और इसे हल्के हाथों से गोल कर देना है। तो देखिए इस तरीके से बहुत अच्छी तरीके से बनकर तैयार हो जाते हैं। तो इसी तरीके से हमें सारे बॉल्स तैयार करने हैं अपने।
तो आइए दूसरा भी मैं बना के दिखाती हूँ। तो दूसरा भी उसी तरीके से हमने जितनी बड़ी लोई ली थी उतनी उतनी बड़ी आलू की लोई लग बॉल्स बना के उसमें डाल देंगे हम और फिर उसी तरीके से हम इसे कर लेंगे और इसके जो एक्स्ट्रा पार्ट है उसे निकाल देंगे। बस अब हल्के हाथों से इसे गोल कर देना है। तो इसी तरीके से हमने सारे अपने बॉल्स तैयार कर लिए हैं आलू और लोई के। तो हमने पानी गर्म होने के लिए रख दिया कढ़ाई में। तो जब पानी अच्छी तरीके से बिल्कुल गर्म हो चुका है तो हम मीडियम आंच कर देंगे और अब हम अपने बॉल्स को इसमें डालेंगे। एक एक करके हम सारे बॉल्स को डाल देंगे। इसे मीडियम आंच पे ही पकाना है ताकि ये कच्चे ना रहे। तेज़ आंच में बिल्कुल मत पकाइएगा, वरना ये ऊपर से पक जाएंगे, अंदर कच्चे रहेंगे। तो इस तरीके से हमने सारे बॉल्स डाल दिए हैं। अब हम इसे अच्छी तरीके से बॉयल आने तक पकने देंगे। तो ये जब हो जाएंगे तो ये ऊपर तैरने लगते हैं, तो इसका तब आप समझ जाएंगे कि ये अच्छी तरीके से पक चुके हैं। अब हम थोड़ा सा पकने के बाद इसमें नमक डाल देंगे हल्का सा, ताकि इसमें नमक हल्का सा नमकीनपन आ जाए आटे में। तो देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से तैर रहे हैं ऊपर ऊपर। मैं आपको निकाल के दिखा रही हूँ। तो बस अब इसी स्टेज पे हम इसे निकाल देंगे प्लेट पे। तो एक प्लेट में निकाल के हम इसे कुछ देर के लिए ठंडा होने देंगे। गरम-गरम बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है इसका। तो देखिए इस तरीके से हमने निकाल लिया है। अब वापस से उसी कढ़ाई में हम पानी निकालने के बाद में तेल डाल देंगे। तो बिल्कुल एक चम्मच तेल डालना है। ये मुझसे थोड़ा सा तेल ज़्यादा गिर गया था, पर आप बिल्कुल एक चम्मच तेल में ही बनाइएगा इसे। तो अब मैंने इसमें वाइट वाली तिल डाल दी है। ये काला जीरा जो आता है जिसे मंगरेल भी कहते हैं, वो हमने इसमें डाल दी है। ये थोड़ा सा पाव भाजी मसाला मैंने डाला है इसमें। ये चाट मसाला स्वाद के अनुसार डालेंगे हम। आज बिल्कुल आपको लो रखनी है इसमें। ये थोड़ी सी चिली फ्लेक्स डाल रही हूँ मैं और थोड़ी सी कटी हुई हरी धनिया की पत्ती डालूंगी मैं। और इसमें जो हमने अपने आटे के बॉल्स बनाए थे वो डाल दूंगी मैं और इसे अच्छी तरीके से आपस में मिला देना है और मीडियम आंच कर लेनी है अब और इसे अच्छी तरीके से पकाना है मीडियम आंच में। नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे। नमक हमने पहले भी डाला है तो थोड़ा नमक कम ही डालेंगे हम इसमें। तो इसे अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे सारी चीज़ों के साथ में। तो ये देखिए मैंने अच्छी तरीके से इसे मिला लिया और मैं आपको सामने से दिखाती हूँ कितना टेस्टी लग रहा है। बहुत ही ज़्यादा शानदार नाश्ता बनके तैयार हुआ था। बहुत कम तेल में पानी के साथ में उबाला था हमने। तो इस तरीके से हेल्दी नाश्ता बना के आप अपने बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं, घर में भी सबको खिला सकते हैं। सुबह शाम कभी भी बना के खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं खाने में। तो अगर आप चैनल पे नए आए होंगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। आगे किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ आपसे मिलते हैं। घर में रहे, स्वस्थ रहे, मस्त रहे और एक बार ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। जय माता दी।